आपको Bahraich से दिखाएंगे, जहां भेड़ियों का आतंक अभी भी लगातार देखने को मिल रहा है। नानपारा से एक तस्वीर सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है जो बहुत ही भयावह नजर आ रही है। ये तस्वीरें हम भी आपको दिखाएंगे। नानपारा की ये तस्वीरें हैं जहां Bahraich में ये भेड़िया पाया गया और आपको बता दें कि भेड़िया सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुआ है, बकरी के बच्चे को ले जाता हुआ नजर आया। बता दें कि महसी इलाके में भेड़िए ने 10 से ज्यादा बच्चों को अपना निवाला बनाया है। तब से वन विभाग की टीम लगातार भेड़ियों की तलाश कर रही है और अब तक 5 भेड़िए पकड़े जा चुके हैं। और बेंगलुरु के मल्लेश्वरम से एक बहुत ही दर्दनाक और हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां झारखंड की एक महिला की हत्या ही नहीं की गई बल्कि उसके शव के 30 टुकड़े करके फ्रिज में रख दिया गया। इस पूरे मामले को लेकर पुलिस लगातार तहकीकात में जुटी हुई है। हत्या कर शव को 30 टुकड़ों में काटा गया और उसके बाद उसे फ्रिज में स्टोर किया गया। महिला झारखंड की रहने वाली है। जानकारी के अनुसार झारखंड की 29 साल की महिला का 30 टुकड़ों में कटा शव व्याली कावल इलाके में एक फ्लैट के फ्रिज में मिला। महिला की पहचान हेमंत दास की पत्नी महालक्ष्मी के रूप में हुई है, जो फ्लैट में अकेली रहा करती थी। बताया जा रहा है कि महिला का पति अपनी बेटी के साथ अलग रहता है और महिला एक मॉल में काम करती थी।